तो नमस्कार दोस्तों, RPSC ASPIRANTS में आप सभी का स्वागत है। और इस वीडियो में हम बायोलॉजी के सिलेबस का डिस्कशन करेंगे। और पहला वीडियो हम बना चुके हैं, उसमें हमने बायोलॉजी के सिलेबस सब्जेक्ट के पैटर्न के बारे में डिस्कशन करा था, कितने नंबर का हमारा पेपर होता है, कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं। और बायोलॉजी सब्जेक्ट में हमारे यहाँ साइकोलॉजी ऐड होगा जो रीट में नहीं होता था। और इसी के साथ में हमें पता है कि हमारा जो सब्जेक्ट है इसमें हमारा एक सेकेंडरी लेवल होता है, ग्रेजुएशन लेवल होता है, एक पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल होता है। तो इन लेवल्स में से हमने देखा था कि कितने कितने मार्क्स के कितने कितने क्वेश्चन आते हैं, ये देखा था। आज हम सेकेंडरी लेवल के टॉपिक्स की डिस्कशन करेंगे, तो हम सेकेंडरी लेवल का करेंगे आज। और हमारी देखेंगे इसमें हमारी फर्स्ट यूनिट है वो टैक्सोनॉमी है। इसमें हमारी जो फर्स्ट यूनिट है वो टैक्सोनॉमी, तो हमारी इसमें फर्स्ट यूनिट है टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी में हम देखेंगे definition of life, biodiversity, need for classification, concept of species and taxonomical hierarchy, इसका मतलब होता है वर्गीकी पदानुक्रम। और ये हो गया द्विपद नामकरण। Tools for study of taxonomy के लिए museum, zoos, herbaria, botanical garden, ये सारी चीज़ें देखेंगे। और इसी के साथ में देखेंगे classification of living organism, five kingdom system, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार। इसी के साथ में हम देखेंगे salient features and classification of plants, ये देखेंगे हम major group up to class पढ़ेंगे। लाइफ साइकिल देखेंगे एल्गी की, फंजाई की, ब्रायोफाइट्स की, टेरिडोफाइट्स की, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ये तो हमारा टैक्सोनॉमी के अंतर्गत देखेंगे। और जो टैक्सोनॉमी है वो हमारी ग्रेजुएशन लेवल की भी आएगी फर्स्ट ग्रेड में, लेकिन हम जो यहाँ पर देख रहे हैं वो हमारी सेकेंडरी लेवल की है। साथ ही हम हमारी दूसरी यूनिट देखेंगे structural organisation in animals and plants. इसमें हम बात करेंगे एनिमल टिश्यू की, प्लांट टिश्यू की। एनिमल टिश्यू में हम देखेंगे types, origin, location, structure and function. और प्लांट टिश्यू में देखेंगे anatomy of root, stem and leaves of monocots and dicots, ये सारे के सारे देखेंगे। और इसमें मॉर्फोलॉजी मतलब आकारिकी, एनाटॉमी शरीर रचना और कार्य of morphological types, inflorescence, इसका मतलब फूलना होता है, फ्लावर एंड फ्रूट्स, ये हम देखेंगे सेकेंड यूनिट में। और इसी के साथ अगली यूनिट है अपनी तीसरी, और इसी तीसरी यूनिट में हम देखेंगे सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। ये तीन यूनिट तीन यूनिट हो चुके हैं, हमने दो यूनिट पहले देख ली है और ये तीसरी यूनिट है। इसमें हम देखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ सेल थ्योरी देखेंगे और प्रोकैरियोट की संरचना देखेंगे, यूकैरियोटिक सेल की संरचना देखेंगे, प्लांट एंड एनिमल सेल की स्ट्रक्चर देखेंगे, इनकी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, इनके फंक्शन देखेंगे of cell surface, cell process, cell organelles, structure and function, chromosome structure, types of aberration, इसका मतलब विपथन होता है। देखो यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ टॉपिक का डिस्कशन कर रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक हैं हमारे सेकेंडरी लेवल में। बाकी जब हम सिलेबस को स्टार्ट करेंगे ना तो टॉपिक बाय टॉपिक क्लियर करते चलेंगे, सारी चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ टॉपिक का डिस्कशन कर रहे हैं। और अगला है हमारा chemical constitution of living cells, यानी रासायनिक घटक of living cells, biomolecules, structure and functions of proteins, carbohydrates, lipid and nucleic acid. Enzyme में हम पढ़ेंगे, इनके टाइप्स पढ़ेंगे, इनकी प्रॉपर्टीज़ भी देखेंगे, एंजाइम एक्शन देखेंगे। सेल साइकिल में हम सेल डिवीजन पढ़ेंगे, माइटोसिस पढ़ेंगे, मियोसिस पढ़ेंगे और देर इनकी सिग्निफिकेंस पढ़ेंगे। तीन यूनिट हो चुकी हैं और हमारी जो फोर्थ यूनिट है, और ये फोर्थ यूनिट है हमारी एनिमल फिजियोलॉजी की। मोस्टली बच्चों को फिजियोलॉजी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, सभी को फिजियोलॉजी का नाम लेते चेहरे पर चमक सी आ जाती है। तो इसको हम देखेंगे। यहाँ पर हमारा पाचन और अवशोषण है, सांस लेना और श्वसन, बॉडी फ्लूइड्स यानी शरीर द्रव्य and circulation, excretory product and their elimination, locomotion and movement, neural control and coordination, chemical coordination and regulation, ये आएगा। और इसी के साथ में इसमें एक और टॉपिक है अपना एनिमल फिजियोलॉजी में जो रिप्रोडक्शन, ये देखेंगे। अब जो फिफ्थ यूनिट है हमारी, अब तक हमारी चार यूनिट हो चुकी हैं। एक तो हमारी जो थी वो टैक्सोनॉमी वाली थी और दूसरी हमारी structural organisation in animal and plants ये थी, और तीसरी हमारी जो सेल वाली थी, और फोर्थ हमारी फिजियोलॉजी वाली थी। तो अब यहाँ पर फिफ्थ यूनिट है अपनी वो reproduction in plants, vegetative reproduction हमें देखना पड़ेगा, एसेक्सुअल, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और फ्लावर की स्ट्रक्चर देखनी पड़ेगी, पॉलिनेशन देखना पड़ेगा, फर्टिलाइजेशन, डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो, ये सारी की सारी चीज़ें हमें रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स में पढ़नी है। और हमारी जो सिक्स यूनिट थी वो जेनेटिक्स है, जेनेटिक्स हमें देखनी है और साथ में ही इवोल्यूशन देखना है। मेंडेलियन इनहेरिटेंस, हेरिटेंस का मतलब विरासत होता है, क्रोमोसोम्स थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस ये देखना है, sex determination in human beings में देखना है, लिंकेज एंड क्रॉसिंग ओवर हमें पढ़ना है, origin of life theories and evidence, ये सारी की सारी चीज़ें हमें जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन में देखना है, जो हमारी सिक्स यूनिट है। कौन से लेवल की? सेकेंडरी लेवल की। और अब हमारी यहाँ पर है वो सेवन, जो बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर देखना है हमें, और इसी में पढ़ना है इम्यूनोलॉजी का basic concept, vaccine, pathogen, parasites, cancer और एड्स, ये सारी की सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखनी है। ये देखनी है बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर में। वैक्सीन का नाम लेते ही सारे दिमाग में एक सिचुएशन सी क्रिएट होने लगती है, इसने बड़ा परेशान करके रख दिया।
और आगे हम देखेंगे इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंट, जो हमारी आठवीं यूनिट है, इसमें देखेंगे हम organism and its environment, population and ecological adaptation, और इन्वायरमेंटल फैक्टर में हम क्लाइमेटिक, एडेफिक एंड बायोटिक ये देखेंगे। इकोसिस्टम में हम कंपोनेंट देखेंगे, types, energy flow, food chain, food web. अब हमने जो सेकेंडरी लेवल का था ना, सेकेंडरी लेवल में हमने सारी की सारी वो देखी हैं, हमारे टॉपिक्स देख लिए कि इनमें कौन-कौन से टॉपिक आएंगे हमारे सेकेंडरी लेवल में, वो सारे के सारे हमने देख लिए। तो अब सभी बच्चों को पता है कि हमारे यहाँ पर पचपन नंबर के क्वेश्चन आएंगे और वो एक सौ दस नंबर के आएंगे। ये बात तो आपके दिमाग में छप गई होगी, क्योंकि मैंने पहला जो वीडियो बनाया था उसमें भी इस बात का डिस्कशन करा था, इसी बात का डिस्कशन हुआ था पहले वीडियो में। अब सेकंड वीडियो में भी मैं बता रही हूँ एक बार से फिर से कि एक सौ दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, पचपन क्वेश्चन आएंगे और एक सौ दस नंबर के आएंगे, ठीक है। तो हमें सबसे पहले हमारा जो सिलेबस है ना, सिलेबस है, इसको अच्छी तरीके से देख लेना है, क्योंकि जो फर्स्ट ग्रेड की जो जॉब है अपनी, ये कोई छोटी मोटी जॉब नहीं है भैया, मिल जाती है तो पंख लग जाते हैं, बहुत अच्छी है और एक रिस्पेक्ट भी होती है हमारे चारों तरफ का जो इन्वायरमेंट होता है उसमें। तो इसके टॉपिक्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। आपके सिलेबस, अगर आपको फर्स्ट ग्रेड में सिलेक्शन लेना है तो आपको अपना सिलेबस याद करना ज़रूरी है। हर टॉपिक्स आपके दिमाग में ऐसे छप जाने चाहिए कि ये इस लेवल में इस यूनिट का ये टॉपिक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद करनी है। और अगला जो वीडियो आएगा ना, उसमें हम अपनी ग्रेजुएशन लेवल की बात करेंगे, उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे। इस तरीके से पूरे सिलेबस को एकदम से क्लियरली, क्लियरली हम इसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो सिलेबस, फिर सिलेबस को क्लियरली डिस्कस नहीं करते ना तो लास्ट एंड तक ये रहता है, ये, ये टॉपिक मेरे यूनिट में है या नहीं, मेरे सिलेबस में है या नहीं, ये मेरे को मिला नहीं। ये झंझटों से बचने के लिए अच्छा है कि पहले हम सिलेबस को ढंग से पढ़ लें, सिलेबस को हम ढंग से पढ़ लें। तो अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। आ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए और खुशी के साथ में पढ़ते रहिएगा। ऐसे नहीं कि खुश रहे और सो जाएं, ऐसा नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।